अगर आप अपने घरी औफिस को नीट और किलीन रखने के लिए एक ऐसा वैक्यूम किलीनर लेना चाहते है जिससे आप वेट और ड्राइ फ्लोर, वाल, कारपेट, फरनीचर वगरा इसली किलीन कर सके तो इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे 5 बेस्ट और बेस वैक्यू अच्छी बिल क्वालिटी और पाउरफुल वेट और ड्राइ क्लीनिग फीचर प्रोवाइड कराता है और हमेशा की तरह इन सभी वैक्यूम क्लीनर का सबसे लोईस प्रैस का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है जिससे आप बात में चेक आउट कर सकते हैं बट इन टैप्स के वैक्यूम क्लीनर मार्केट में अवलेवल होते हैं जिसमें सबसे पहला है कैनिस्टर वैक्यूम क्लीनर जो अभी तक का सबसे पॉपलर वैक्यूम क्लीनर है जो दो तरह के टेकनलोजी के साथ आते हैं जिसमें एक सरिफ ड्राइ क्लीनिंग के लिए और दूसरा and dry दोनों तरह के cleaning के लिए use किया जाता है और इसके साथ कुछ attachments पी दिये जाते है जो different different area को clean करने के लिए use किया जाता है दूसरा आता है handheld vacuum cleaner इस vacuum cleaner को सरिफ small areas में deep cleaning के लिए use किया जाता है जैसे drawers के dirt, car के अंदर का dirt, pillow, carpet वगरा तीसरा आता है robotic vacuum cleaner ये एक robot cleaner है जो automatically आपके floor को clean करता है और ये भी weight and dry technology के साथ आता है लेकिन ये बहुत जादा expensive होता है जिसे हर कोई afford नहीं कर पाते और इसका repairing cost भी बहुत जादा होता है तो इनमें से सबसे best canister vacuum cleaner ही होता है जिसे आप हर तरह के surface को clean करने के लिए use कर सकते है और ये budget friendly भी होता है next हमें कितने suction power वाला vacuum cleaner लेना चाहिए suction power का मतलब ये होता है कि किसी भी dust या liquid को अपनी और खीचता है जिसको KPA में measure किया जाता है मतलब आप कोई भी vacuum cleaner ले तो उसमें at least suction power 20 KPA तो जरूर होना चाहिए या इससे ज्यादा भी है तो अच्छी बात है KPA जितना ज्यादा होगा cleaning performance उतनी अच्छी होगी और इसी तरह power consumption भी जितना ज्यादा wattage का होगा उतना ही अच्छा power से vacuum cleaner सक्सिन करेगा और ये कम से कम 1400 watt या इससे ज्यादा होना चाहिए एक confusion हमेशा लोगों को रहता है कि हमें dry vacuum cleaner लेना चाहिए या weight and dry दोनों option वाले लेना चाहिए तो यहाँ पर अगर आप 100% sure है कि आपको normal साफ सफाई करना है जिसमें गीला कुछ भी ना हो तब आपको dry vacuum cleaner लेना चाहिए बट कभी कभी आपको bathroom या गीला floor वगरा भी साफ सफाई करना रहता है तब आपको definitely weight and dry वाला vacuum cleaner ही चूज करना चाहिए नेक्स्ट आपको यह भी ध्यान रखना है कि canister vacuum cleaner के साथ आपको multi-purpose brushes और adjustable extension tube वगरा जरूर मिलना चाहिए साथ में जिससे multi-purpose brushes को different area को clean करने के लिए और extension tube non-reachable place को clean करने के लिए use किया जाता है किसी भी vacuum cleaner का noise level 70-100 decibels के आसपास होता है जो suction speed को बढ़ाने के बाद noise level और भी जादा बढ़ जाता है और साथ ही आपको यह भी देखना है कि जो भी vacuum cleaner आप लेने जा रहे है उसका code length बहुत छोटा तो नहीं है जिससे floor cleaning करने time wire का length कम ना पड़ जाए Lastly और most important कि आपको vacuum cleaner पे ज़्यादा से ज़्यादा warranty मिलनी चाहिए क्योंकि जितनी लंबी warranty मिलेगी समझो उसकी build quality और performance उतनी अच्छी होगी तो इनी सभी important points को ध्यान में रखके मैं 5 best of best vacuum cleaner का review करने जा रहा हूँ बट उससे पहले आपको वीडियो यहां तक थोड़ा भी informative लगा हो तो please वीडियो को like और चैनल को subscribe करके मुझे motivate कर सकते हैं Okay so मेरे list में number 5 पर आता है Eureka Forbes Superwack vacuum cleaner Eureka Forbes का ये model budget में आता है जिससे आप dry surface के dust को clean कर सकते है जिसमें आपको 1600 watts और 20 kPa suction power की copper coil motor मिलेगी which is good और 2 liter का bagless dust tank मिलेगा जिसमें आपको replaceable dust bag की भी जरुवत नहीं पड़ेगी और साथ ही ये hipa filter के साथ आता है जो आपके घर को pollution free रखेगा इस vacuum cleaner के साथ आपको 7 accessories मिलेंगे जो आप screen पे देख सकते हैं और इनका use आप different different area को clean करने के लिए कर सकते हैं वेर्यू power control feature इसमें दिया गया है जिससे आप suction power को low, medium, high speed पर control कर सकते है according to cleaning darts इसकी body plastic material की बनी है इसमें आपको wheels दिये गया है जिससे आप इसे कहीं भी easily move कर सकते हैं अच्छी quality की 5 meter long coat दिया गया है और इसका noise level 87 disabled के आसपास around सुनने को मिलेगा यह easily disposal system के साथ आता है मतलब आप सरिफ एक button press करके इसका सारा dust dust bin में dispose कर सकते हैं जिससे आपका हाद भी गंदा नहीं होता है auto code winder feature भी दिया गया जिससे आप इस button को press करके इसका wire automatically wind कर सकते हैं 5 kg के आसपास इसका weight है और यूरे का इस vacuum cleaner पे एक साल की warranty देती है price इसका 4 से 5000 के आसपास मिल जाता है इसके pros and cons की बात करूँ तो यह lightweight है, good suction power मिल जाता है, bagless dust tank के साथ आता है बट इसकी build quality उतनी अच्छी नहीं है और यह बहुत जल्दी heat हो जाता है और इस vacuum cleaner का सबसे lowest price का link भी मैंने description में mention कर दिया है जहां से आप इसका offer price भी जान सकते हैं और इसे purchase भी कर सकते हैं ओके सब मेरे list में number 4 पर आता है Amazon basics weight and dry vacuum cleaner अगर आप budget में weight and dry vacuum cleaner लेना चाहते हैं जिसमें blower का भी option हो तो आप Amazon basics का ये model के साथ जा सकते हैं जो energy efficient भी है इस vacuum cleaner का use आप home, office, garage, workshop, hotel या किसी भी place में weight and dry cleaning के लिए कर सकते हैं 1400 watts और 20 kps suction power की copper coil motor इसमें मिले गी और 15 liter का tank और 3 liter का reusable bag भी दिया गया है जिसमें filter भी लगा हुआ है ये vacuum cleaner plastic material का बना है जिसमें 360 degree wheels, 3.5 meter long cable और 101 disable noise level इसमें सुनने को मिलेगा इसके साथ भी 7 accessories दिये गया है जो इस video का आप pause करके देख सकते हैं और इसे attach करके आप cleaning कर सकते हैं इस vacuum cleaner में आपको powerful blower function भी मिल जाता है जिससे narrow और hard tory cherries को भी easily clean कर देता है इसका weight 7.2 kg के आसपास है और इस पे भी आपको एक साल की warranty मिल जाती है weight and dry and blower function के साथ भी इसका price काफी reasonable है जो 3500 से 4000 के आसपास मिल जाता है इसकी pros and cons की बात करूँ तो budget friendly है, suction power ठीक ठाक है बहुत जादा अच्छा नहीं है weight and dry दोनों surface के लिए ये compatible है blower function भी दिया गया है बट ये थोड़ा जादा noisy है और cable length भी थोड़ा कम है इसका बट ये आपके लिए ज़्यादा बड़ा cons नहीं है तो आप इसे buy कर सकते है जिसका सबसे lowest price का link के नीचे description box में मिल जागा ओके सो मेरे लिस में नमबर 3 पर आता है American Macronic Weight and Dry Vacuum Cleaner American Macronic Vacuum Cleaner के लिए एक trustable brand है जो काफी अच्छी quality के products provide कराता है ये vacuum cleaner 1600 watts और 28 KPA suction power की copper coil motor के साथ आती है जिससे आप weight and dry cleaning के लिए कहीं भी use कर सकेंगे और साथ ये thermal power cutter protection के साथ भी आता है जिससे motor overheat हो जाने पर ये automatically off हो जाता है जिससे motor की life और भी बढ़ जाती है और सबसे अच्छी बात कि ये model ISI certified है जो पूरी तरह safe है यूज़ करने के लिए इसकी body stainless steel और plastic material के बनी है जिसमें आपको 360 degree wheels 5 meter long cable 97 disable के आसपास इसका noise level है और इसमें आपको 21 liter का stainless steel tank और हेपा filter भी मिल जाता है जिससे आप clean भी कर सकते हैं और बाद में खराब हो जाने पर इसे change भी कर सकते हैं इस vacuum cleaner के साथ भी आपको 7 accessories दिये गए है और साथ एक washable dust bag भी मिल जाता है ये भी powerful blower function के साथ आता है और आगे के filter को अगर हटा दे तो आपको best result देखनों को मिलेगा इसका weight approach 9 kg के आसपास है और इस पर एक साल की warranty मिलेगी जैसे कि ये vacuum cleaner अच्छी build quality और performance के साथ आती है तो इसका price भी थोड़ा ज़ादा है जो 7,000 से 8,000 के आसपास पर जाता है इसकी pros and cons भी देख लेते हैं तो build quality इसका काफी अच्छा है powerful suction motor इसमें मिल जाता है weight and dry दोनों के लिए suitable है blower function भी इसमें मिल जाता है बट जैसा कि मैंने बताया कि इसका price थोड़ा जादा है अगर आप इसे afford कर सकते हैं तो ज़रूर इसके साथ जाए because it is one of the best और इसका भी सबसे lowest price का link के नीचे description में मिल जाएगा और सो मेरे लिस में number 2 पर आता है फिलिप्स का power pro vacuum cleaner जिन लोगों ने ये decide किया हुआ कि मुझे स्रिफ dry function वाला ही vacuum cleaner लेना है तो फिलिप्स का ये model one of the best dry cleaning के लिए क्योंकि ये 1900 wattage और 33 kPa suction powerful copper coil के साथ आता है ये vacuum cleaner इसका design काफी attractive है जिसका body heavy plastic material का बना है जिसके साथ rubber wheels दिये गए है और इसमें 6 meter long cable मिल जाता है इसमें 10 liter capacity वाला bagless dust tank मिल जाता है और साथी 5 accessories के साथ आते हैं जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं ये power cyclone 5 technology पे basis work करता है जिससे powerful section देखनों को मिलता है इसमें allergy age 13 filter इसमें मिल जाता है जिससे fine dust particles जैसे pollen, pet hair, darts, mites वागरा को भी easily capture करके allergy free environment प्रोवाइट कराता है इसमें hygiene dust disposal system भी मिल जाता है मतलब सरीफ इसे press करके आप easily इसे dispose कर सकते हैं और extension tube के लिए active lock coupling feature भी इसमें मिल जाता है जिसे easily attach होकर lock हो जाएगा और button press करने पर ये remove हो जाएगा 7 kg के आसपास इसका weight है और Philips इस model पे 2 साल की long warranty देती है which is great वैसे तो इस vacuum cleaner में सब कुछ सही है बट इसका price थोड़ा जादा है जो 8 से 9,000 के आसपास cost करता है pros and cons की बात करूँ तो study build quality है इसका powerful suction motor मिल जाता है extension tube में active lock feature दिया गया है easily dust disposal system मिल जाता है cable का length भी इसका काफी अच्छा है बट जैसे कि ये सिर्फ dry vacuum cleaner है तो इसका use आप weight surface के लिए नहीं कर सकते हैं और इसका भी सबसे lowest price का link के description में मिल जाएगा ओगे तो finally मेरे list में number one पर आता है वो है agaro ace vacuum cleaner क्योंकि इसकी build quality और performance तो काफी अच्छी है ही और साथ ही जब आप इसका customer feedback देखो गए तो 7000 से भी जादा लोगों ने 4.4 star की rating दिये जिससे पता चलता है कि ये vacuum cleaner इन लोग की requirement को fulfill कर रहा है weight and dry cleaning technology के साथ ये model आता है जिसे हर तरह के surface को clean कर सकते है जो 1600 watts और 21.5 kPa suction power की heavy copper coil motor के साथ आती है जिससे आपको perfect cleaning result देखनों को मिलेगा ये भी 21 liter stainless steel tank और HEPA filter के साथ आता है और इसके साथ आपको 3 liter का washable bag, 360 degree wheels, 5 meter long cable और 87 disable के आसपस इसका noise level है इस vacuum cleaner के साथ भी आपको 7 accessories मिलेंगे इसका weight approach 7.2 kg के आसपस है और agaro इस model पे एक साल की warranty देती है और सबसे अच्छी बात कि ये अच्छी अच्छी feature के साथ आता है और काफी reasonable price भी इसका है जो 5000 से 5000 के आसपस ये पढ़ जाता है और हाँ guys इन सभी vacuum cleaner का सबसे lowest price का link के नीचे description में mention किया हुआ थे एक बार सभी का price जरूर चेक आउट करें क्योंकि इन पे अच्छी अच्छी sale चलती ही रहती है So I hope vacuum cleaner से related जो भी आपका dot था वो clear हो गया होगा बट फिर भी कोई सवाल ये confusion हो तो प्लीज आप comment कर दो मैं उसका reply जरूर करूंगा और इस channel पर हमेशा मैं इसी तरह का detail videos लाता रहता हूँ तो ऐसे channel को जरूर सबस्क्राइब रखे क्योंकि future में हमेशा कामी आएगी Thanks for watching guys, have a nice day